तो HIV AIDS एक इन्फेक्शियस डिजीज है जो कि वायरस की वजह से होती है। आरएनए टाइप का वायरस होता है। और इसका फुल फॉर्म होता है एक्वायर्ड इम्यूनिटी डेफिशिएंसी सिंड्रोम। ठीक है, डेफिशिएंसी मतलब कमी, इम्यूनिटी मतलब प्रतिरक्षा तंत्र, मतलब प्रतिरक्षा तंत्र में जो इम्यून सेल्स हैं वो डेथ की वजह से उनके नंबर्स कम हो गए और वो फाइट नहीं कर पा रहे हैं। ठीक है, क्योंकि ये वायरस उन पर अटैक करता है। वायरस को क्या है, इंट्रा सेलुलर इन्फेक्शियस एजेंट कहते हैं, क्योंकि ये सेल के अंदर चला जाता है, क्योंकि वायरस सबसे छोटा होता है। सबसे छोटा जो पैथोजन है वो वायरस है। ठीक है, तो ये इसको रेट्रोवायरस कहते हैं, है ना। और आरएनए टाइप का वायरस होता है और इम्यून सेल में जो टी हेल्पर सेल्स होते हैं, ठीक है, टी हेल्पर सेल, है ना, बी लिम्फोसाइट्स होते हैं और टी लिम्फोसाइट्स होते हैं। तो जो बी लिम्फोसाइट्स है वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन से अटैक करते हैं, और जो टी लिम्फोसाइट्स हैं वो वायरल इन्फेक्शन से अटैक करते हैं। तो जब किसी पेशेंट को एचआईवी हो जाता है तो उस केस में उसकी वायरस से लड़ने की उसकी बॉडी की क्षमता खत्म हो जाती है, तो उसको वायरल इन्फेक्शन से बहुत ज्यादा नुकसान पहुँचता है। तो दूसरा कोई भी इन्फेक्शन उसको यदि हुआ तो फिर वो उसकी बॉडी उससे फाइट नहीं कर पाती है। ठीक है, और ये वायरस हमारे इम्यून सिस्टम को तो तहस नहस कर देता है, कोलैप्स कर देता है है ना। और इसका इंक्यूबेशन पीरियड जो होता है वो कम से कम दो तीन महीने से लेके तो दस साल तक है। मतलब व्यक्ति को पता ही नहीं चलता, है ना। और ये बीमारी लोगों को रिप्रोडक्टिव एज में ही होती है जब वो सेक्सुअली एक्टिव होते हैं। तो सेक्सुअली एक्टिव होने की एज बीस से पचास साल के बीच में मानी जाती है कि भाई इस बीच में औसतन लोग सेक्सुअली एक्टिव होते हैं। ठीक है, अब तो ऐसा समय आ गया कि इसके पहले ही एक्टिव हो जाते हैं, लेकिन ऐसा मतलब माना जाता है औसतन। और हाई रिस्क जो ग्रुप है ये मेल्स को ज्यादा होता है, और कुछ ऐसी स्टेट्स हैं जहाँ पर डेटा कहते हैं कि ये ज्यादा फैल, तो वहाँ पर ये ज्यादा फैला हुआ है। कुछ स्टेट्स हैं, है ना, जैसे बैंगलोर हुआ, आंध्र प्रदेश हुआ, तो वहाँ पर थोड़ा सा इसके केसेस ज्यादा है। केसेस मतलब क्या होता है, इन्फेक्ट इन्फेक्टेड लोगों की संख्या, ठीक है, उसको हम केसेस बोलते हैं। और हाई रिस्क ग्रुप मेल्स को थोड़ा ज्यादा होता है इन कंपैरिजन ऑफ फीमेल। और उसका मोड ऑफ ट्रांसमिशन क्या है है ना, ये फ्लूइड के एक्सचेंज से होता है है ना, सीमेन में प्रेजेंट रहता है है ना। और इसकी क्या क्या लोकेशन हो सकती है, सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड हुआ, ठीक है, उसमें इसकी प्रेजेंस होती है, तो वहाँ से ये ट्रांसफर हो जाता है। यदि अनसेफ इंटरकोर्स हो, है ना, मेल फीमेल या फीमेल फीमेल या होमोसेक्सुअल मेल मेल के बीच में, तो उससे ट्रांसफर होता है। इन्फेक्टेड निडल कोई यूज कर ले या ब्लड ट्रांसफ्यूजन के थ्रू। मतलब कोई व्यक्ति है जिसको, जो एच आई वी पॉजिटिव है और उसको नहीं पता है क्योंकि इंक्यूबेशन पीरियड बहुत ज़्यादा होता है, तो अब उसके ब्लड में है, वो प्रेजेंट है। अब वो ब्लड किसी और को यदि चढ़ा दिया जाए तो उस केस में भी दूसरे व्यक्ति को इन्फेक्शन हो जाता है। एक कारण ये है कि भाई किसी को है और उसको पता नहीं, और वो लेडी ने कंसीव कर लिया, उसकी शादी भी हो गई, उसने कंसीव कर लिया, तो उसके उसके जो बच्चे पैदा होंगे उसमें भी हो जाएगा। इसीलिए जब भी कोई लेडी बेबी बेबी प्लान करती है कपल, तो डॉक्टर उनको एचआईवी टेस्ट जरूर लिखता है है ना। तो जिससे क्या है, ऐसा इसलिए करते हैं कि यदि माँ पॉजिटिव है तो बेटे को बचाया जा सकता है, यदि पहले से पता होगा तो। तो मेडिकल साइंस में टेक्नोलॉजी है कि यदि कोई माँ HIV AIDS से पॉजिटिव है लेकिन उसका बच्चा पॉजिटिव नहीं होगा, वो स्वस्थ पैदा होगा, लेकिन उसके लिए डॉक्टर्स को पता होना चाहिए कि माँ पॉजिटिव है, तो वो पहले ही टेस्ट करके देख लेते हैं, है ना। अभी समाज में ऐसा अंधविश्वास है कि भाई क्यों टेस्ट करवाया डॉक्टर ने, ऐसा वैसा, ऐसा कुछ भी नहीं है, वो कराते ही हैं, है ना। पर वो तो टीबी का भी टेस्ट करवाते हैं कि टीबी तो नहीं है। वो ऐसा इसलिए करवाते हैं कि भाई कुछ ऐसे इन्फेक्शंस होते हैं जो कि बॉडी में प्रेजेंट रहते हैं लेकिन वो लेटेंट ले, लेटेंसी पे रहते हैं, सुषुप्त अवस्था में रहते हैं, है ना। वो मतलब सिम्टम्स शो नहीं करते हैं, तो इसीलिए सारे टेस्ट लगाए जाते हैं। और उस टेस्ट के बाद में यदि कोई भी टेस्ट पॉजिटिव आता है तो उस उसकी एंटीबायोटिक्स दी जाती है और बच्चे को उससे बचाने की कोशिश की जाती है। तो ये इसके मेजर रीजंस हैं फैलने के, है ना। माँ के दूध से भी फैल जाता है है ना। जैसे कोई इन्फेक्टेड मदर है और उसने किसी बच्चे को दूध पिला दिया, तो मिल्क सिक्रीशंस में भी ये वायरस रहता है है ना? जैसे कि मैंने आपको बोला सीमेन में प्रेजेंट रहता है है ना, वेजिनल सिक्रीशंस में प्रेजेंट रहता है। तो यहाँ पर इसकी लोकेशंस होती हैं, है ना, तो जहाँ से ये ट्रांसफर हो जाता है। तो इसके हमने मोड ऑफ ट्रांसमिशन देखे कैसे फैलता है है ना। और हमने इसका नाम देखा, इसका फुल फॉर्म देखा। अब जो ऐसे ग्रुप्स है जिनको ज़्यादा होता है, तो जो लोग हॉस्पिटल्स में काम करते हैं, है ना, हॉस्पिटल्स में काम करने वाले लोगों को होने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा रहती है। और जो सेक्स वर्कर्स होते हैं, मेल एस्कॉर्ट, प्रोस्टिट्यूशंस, इन लोग को होने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा रहती है। दूसरा, जो लोग लैब में काम करते हैं, लैब वर्कर्स होते हैं, है ना, लैब टेक्नीशियंस, उनको भी होने की पॉसिबिलिटी रहती है। तीसरा, अ, जो लोग ऑर्गन ट्रांसप्लांट करवाते हैं उनको, और जो लोग अननेसेसरली ब्लड ट्रांसफ्यूशन करते हैं, है ना। कई जगह ब्लड ट्रांसफ्यूशन होता है तो टेस्ट नहीं किया जाता, ऐसे ही चढ़ा दिया जाता है खून, तो वो गलत होता है। और जैसे किसी का एक्सीडेंट हो गया, उसको खून की जरूरत है, कोई अनजान व्यक्ति ने दे दिया, पता ही नहीं उस व्यक्ति की कोई हिस्ट्री नहीं पता थी ना उसके, हमने टेस्ट करके देखा और उसका ब्लड चढ़ा दिया, तो ऐसे केसेस में होने की पॉसिबिलिटी रहती है। और ये है इसके कुछ ग्रुप्स, है ना। तो ये हमें याद रखना है। अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज आती है ड्रग्स के नाम जो ट्रीटमेंट में हम यूज करते हैं, ठीक है। तो इसमें आता है जीडोवुडीन, ठीक है, अबेकावीर, स्टैवुडीन, रिटोनावीर, नेवीरेपिन, ये ड्रग्स के नाम है, ठीक है। जीडोवुडीन, अबेकावीर, स्टैवुडीन, रिटोनावीर, नेवीरेपिन।